Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel Apna Vidyalaya. आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे
math में तुक्का लगाने का सबसे आसान तरीका, ठीक है। पांच हम आप सभी को ऐसे trick बताने वाले, अगर आप लोग इस पांच trick को जान गए तो 100% गारंटी कि आप सभी का math का पूरा का पूरा जो बहुविकल्पी क्वेश्चन है वो पूरा का पूरा सही होगा, ठीक है। पूरे के पूरे नंबर आप सभी लोग लेकर आओगे। तो यहाँ पे जो गणित में आप सभी के बहुविकल्पी प्रश्न होते हैं, ठीक है, उसको आप सभी लोग बिना पढ़े कैसे सही करोगे, यही trick हम आप सभी को बताएंगे, ठीक है। बहुत ही अच्छी trick है ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और इसका 100% गारंटी है, यानी 100% गारंटी है। अगर आप लोग हमारे इस पांच trick का यूज अपने math के पेपर में करोगे, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में, तो पूरा का पूरा आंसर आप लोग सही करके आओगे बिना पढ़े। तो यहाँ पे हम आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ बताएंगे किस तरह से क्वेश्चन आएंगे तो आपको कौन से ऑप्शन मारना है, ठीक है, कौन से ऑप्शन पे आपको तुक्का मारना है किस तरह से। तो आप लोग सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए सबसे फर्स्ट जो है, ठीक है, सबसे फर्स्ट trick क्या है कि गणित में जितने भी कठिन सवाल होंगे, ठीक है, कठिन सवाल का मतलब कि समीकरण वाले सवाल, ठीक है, जितने भी समीकरण वाले सवाल होंगे उसका आंसर ए सही होगा। या अब किस टाइप के सवाल होंगे, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल में यदि समीकरण टू एक्स स्क्वायर, ठीक है, plus three x minus m equal zero का एक मूल माइनस एक है तो यम का मान होगा। इस तरह से, यानी समीकरण वाले, ठीक है, जैसे यहाँ पे टू एक्स फाइव एक्स इस तरह से जो यक्स वाले होते हैं, ठीक है, अंक और यक्स दोनों दिया रहता है, वो वाले यहाँ पे क्वेश्चन के लिए क्या रहेंगे, ऑप्शन ए राइट होगा, ठीक है। सबसे पहले यानी ये कठिन सवाल होते हैं और इसके लिए आप सभी को सिर्फ ऑप्शन ए ही सही मारना है। तो यहाँ पे देखिए जैसे पहला ऑप्शन में दिया हुआ है माइनस एक, ठीक है, फिर एक और यहाँ पे दो और माइनस दो, तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, यानी हमने बताया आप सभी को कि यहाँ पे ऑप्शन ए राइट होगा, तो यहाँ पे यानी कि ये वाला ऑप्शन जो है वो राइट है, ठीक है, और बिल्कुल राइट भी है यही आंसर। तो आप सभी लोगों के क्वेश्चन में, पेपर में, ठीक है, इस तरह से अगर समीकरण वाले क्वेश्चन आ गए, जैसे आप सभी को जो कठिन क्वेश्चन लग रहे हैं, ठीक है, math में इस तरह से समीकरण वाले, उसमें जब भी आप सभी लोग को ऑप्शन मारना है तो पहला यानी ऑप्शन ए ही मारना है, ठीक है, सौ परसेंट गारंटी कि वो बिल्कुल सही होगा, कभी भी गलत नहीं हो सकता है, ठीक है। तो आप लोग इस तरह से पहला trick ये था। इसके बाद सेकेंड trick क्या है, जिस क्वेश्चन में, ठीक है, दोनों का ऑप्शन यानी कि बोथ, ठीक है, दोनों का ऑप्शन है, उसमें आप सभी को किस तरह से तुक्का लगाना है। अब यहाँ पे देखिए बहुत ही हम आप सभी को इंपॉर्टेंट trick बताएंगे और जितने भी trick है सौ परसेंट उसके गारंटी है, ठीक है, बिल्कुल सही सही क्वेश्चन आप सभी का होगा। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है, दो त्रिभुज समरूप होते हैं, ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन है। इसके बाद इसमें चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है यदि इनके संगत कोण बराबर हैं, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है इनकी संगत भुजाएं एक की अनुपात यानी समानुपाती में होती है, ठीक है। तीसरा है यहाँ पे उपर्युक्त दोनों। इसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे डी, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे देखिए अगर आप सभी लोगों के, ठीक है, यानी अगर इस तरह से क्वेश्चन दे दिया और आप सभी के ऑप्शन में दोनों का ऑप्शन है तो आपको इसमें क्या करना है कि आपको जो दोनों वाला ऑप्शन है उसी पर सही टिक मार देना है, ठीक है, वो बिल्कुल राइट होगा। यानी इसमें से क्या होगा, दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो यदि इनके संगत कोणों का जो कोण है वो बराबर है, इनकी संगत भुजाएं एक के अनुपात में समानुपाती होती है, यानी ये दोनों सही है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि उपर्युक्त दोनों, जहां भी आप सभी को ऑप्शन में ये दोनों आ गया तो आप सभी लोगों को बिना सोचे इसी को मार देना है, ठीक है। 100% चांस है आपका बिल्कुल सही होगा और आपको पूरे नंबर मिलेंगे। तो देखिए नेक्स्ट है, जब कोई ऑप्शन बिल्कुल अलग हो ए बी सी से तो उसमें आप सभी को कैसे तुक्का लगाना है, ठीक है। तो देखिए जैसे आप सभी के ऑप्शन में पहला दे दिया यहाँ पे ए, ठीक है, ए में दिया हुआ है दो और बी में दिया हुआ है चार और सी में दिया हुआ है पांच, ठीक है, और डी में दिया हुआ है इस तरह से दो दशमलव दो। तो यहाँ पे देखिए इसमें से सबसे अलग जो ऑप्शन है वो कौन सा ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन में सबसे अलग ऑप्शन कौन सा दिख रहा है, यहाँ पे डी ऑप्शन, ठीक है, दो दशमलव दो। तो यहाँ पे ये क्या है, ये बिल्कुल गलत है, ठीक है, ये कभी भी सही नहीं हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए आप सभी को यहाँ पे ये जो चार है, ठीक है, ये भी सही नहीं हो सकता है। अब यहाँ पे आप सभी को ए और सी में से चूज करना है कि इसमें से कौन सही होगा, ठीक है। ये तो हमने पहले ही गलत काट दिया क्योंकि ये जो अलग आंसर है, ठीक है, ये अलग आंसर नहीं होगा इस ऑप्शन में सही। इसमें से तीन जो सेम आंसर है इसी में से कोई ना कोई सही होगा, ठीक है। ये वाला को आपको बिल्कुल पहले ही आपको गलत मार देना है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे आप सभी को ए बी सी में से किस तरह से इसको चूज करना है। जैसे आप सभी को, ठीक है, इस क्वेश्चन में यानी कोई क्वेश्चन आ गया इस तरह से और इसमें आप सभी को लगता है कि ए और बी में से, ठीक है, ए बी में से कोई सही है और आप सभी को कंफ्यूजन है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, ए को सही मार देना है, ठीक है, यहाँ पे आप सभी का सही हो जाएगा। अगर आपको बी और सी ऑप्शन में कंफ्यूजन है तो आप लोग सी ऑप्शन को सही मार दीजिएगा, सौ परसेंट आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग ये वाला जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही करने का तुक्का है बहुत ही अच्छा है, आप लोग इस तुक्के का यूज कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट है, इसके बाद देखिए गणित में बड़ा व छोटा का तुक्का ट्रिक, ठीक है, किस तरह से ये बड़ा और छोटा क्या होते हैं और आप सभी को किस तरह से इसमें तुक्का लगाना है। अगर आप लोग देखिए जितना भी यहाँ पे हम ट्रिक बता रहे हैं सभी ट्रिक का यूज कर लेते हो तो आपका पूरा का पूरा जितने नंबर के ऑब्जेक्टिव आएंगे पूरे के पूरे आप सभी का सही होगा और पूरा नंबर आपके हाथ में आ जाएगा, ठीक है। तो गणित में बड़ा और छोटा का जो तुक्का ट्रिक है वो क्या है, तो यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, जैसे क्वेश्चन है वह सबसे बड़ी संख्या जिसमें सत्तर, ठीक है, एक सौ पच्चीस को विभाजित करने में क्रमशः शेष फल पांच और आठ प्राप्त होता है। अब यहाँ पे देखिए इस तरह से ये क्वेश्चन है और इसमें चार ऑप्शन है। पहला यहाँ पे ऑप्शन है तेरह, ठीक है, और यहाँ पे बी है पैंसठ सी है यहाँ पे 875, ठीक है, और डी ऑप्शन है 1750। पे आप सभी को देखिए बड़ा और छोटा का ट्रिक किस तरह से लगाना है, ठीक है। तो अगर आप सभी के math में इस तरह से संख्या वाला अगर कोई भी क्वेश्चन आ गया, ठीक है, कोई भी बहुविकल्पी प्रश्न आ गया, तो सबसे पहले कि आप सभी को इस जो ऑप्शन है इसमें बड़ा और छोटा का चूज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे बड़ा कौन सा अंक है, तो यहाँ पे देखिए ये 1750 जो है ये बड़ा है, तो आपको सबसे पहले यानी इसको और यहाँ पे छोटा, छोटा इसमें सबसे छोटा कौन सा ऑप्शन है, 13 वाला ऑप्शन जो है वो सबसे छोटा। तो आपको सिर्फ इन्हीं दो ऑप्शनों पर फोकस करना है और बाकी ये जो बी और सी है इसको पहले से ही आपको काट देना है, ठीक है। अब आप सभी को ए और बी में कौन सा सही होगा इसको ध्यान देना है। अब आप सभी लोगों का, ठीक है, ए और डी में अगर आपको कंफ्यूजन है तो आप सभी लोग ए को सही मार दीजिएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। यानी आप लोग चार ऑप्शन जहां पे यहाँ पे दिया था आपके लिए, अब यहाँ पे दो ऑप्शन हो गया, तो उसमें आप लोग जो भी आप सभी का मन करेगा आप लोग मार दोगे, आपके लक अगर साथ देगा तो वो सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से जैसे आप लोगों ने तेरह मार दिया, पहला ऑप्शन यानी छोटा ही मार दिया, तो यहाँ पे ये सही हो जाएगा। इसके नेक्स्ट ट्रिक है सबसे ज्यादा कौन सा ऑप्शन सही होता है, ठीक है, यानी सबसे ज्यादा किस कौन से ऑप्शन का चांस होता है सही होने का। तो यहाँ पे देखिए शुरुआत और अंत के ट्रिक, ठीक है, ये ट्रिक अब इसमें काम करेगा। अब यहाँ पे देखिए जैसे यहाँ पे ए जो है ये कितने बार है, चार बार है, बी तीन बार है, सी जो है ये छह बार है, ठीक है, और डी जो है दो बार है। तो सबसे ज्यादा ऑप्शन कौन सा सही होने का चांस है, सी और ए को सही होने का चांस है, ठीक है। तो आप लोग देखिए अगर आप लोग जैसे math के पेपर को करना स्टार्ट करते हो, ठीक है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले शुरुआत वाले यानी शुरुआत में ए और बी है, तो आपको सबसे पहले यानी शुरुआत में जो है सबसे ज्यादा ऑप्शन ए को ही आपको सही मारना है, ठीक है, और आपको ए में और कुछ में यानी सबसे ज्यादा ए में ही सही मारना है और कुछ ऑप्शन में बी को सही मारना है। तो इस तरह से आपको शुरुआत में यानी दस क्वेश्चन तक आप लोग इस तरह से कर सकते हो। इसके बाद अंत में आप सभी को सी और डी ऑप्शन पे ज्यादा फोकस करना है और ज्यादातर आपको सी ऑप्शन मारना है, ठीक है। अगर आप लोग इस तरह से करते हो तो सौ परसेंट चांस है आप सभी लोगों का पूरा का पूरा सही होने का। तो अगर आप लोग इन सभी ट्रिक का यूज, ठीक है, करते हो अपनी board exam में या किसी भी एग्जाम में, तो आप सभी लोगों का पूरा का पूरा यानी अगर बीस क्वेश्चन है तो उसमें से पंद्रह भी सही हो गए तो आप लोग एक अच्छे नंबर ला पाओगे। आप लोग हमारे इस पांच ट्रिक का यूज अपने math के पेपर में करते हो तो सौ परसेंट चांस होते हैं आप सभी के सही आंसर आने का, ठीक है, आपके उत्तर सही होने का। तो आप लोग इन ट्रिक का यूज अपने बोर्ड के पेपर में, ठीक है, math के पेपर में जरूर कीजिए, आपका पूरा का पूरा आंसर सही होगा। अगर आप लोग इसी तरह छोड़ दोगे तो आपको एक भी नंबर नहीं मिलेगा। अगर आप लोग हमारे इस ट्रिक से करोगे तो आपको बीस में अगर पंद्रह नंबर का भी सही कर दिए तो आपका पंद्रह नंबर बन जाएगा, ठीक है, तो आप लोग इस ट्रिक का यूज कीजिए और आप लोग इस वीडियो को, इस ट्रिक को, ठीक है, अपने सभी दोस्तों में सभी जगह पे शेयर कीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप पे, और टेलीग्राम चैनल को आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिए। हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को मिल जाएगा। ठीक है, हम आप सभी लोगों के लिए इतना मेहनत करते हैं तो आप सभी लोगों का भी कर्तव्य होता है आप लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। ठीक है, और भी आप सभी को इस तरह से ट्रिक और टिप्स की वीडियो चाहिए math में या किसी भी सब्जेक्ट में, तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए, हम आप सभी को तुरंत वीडियो प्रोवाइड करा देंगे।
तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब जरूर करें। आप लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिए। हमारे चैनल पे board exam से रिलेटेड कई इंपॉर्टेंट ट्रिक और टिप्स की वीडियो अपलोड है। आप लोग अगर विजिट नहीं किए तो एक बार आप लोग हमारे चैनल पे विजिट जरूर करें। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आप लोग कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks, all the very best, bye bye.